Hello, welcome to Hans Vahini classes. कैसे हैं आप लोग? तो आज की जो वीडियो है, यानी आज का जो टॉपिक मैंने उठाया है वो अर्थव्यवस्था से है। और अर्थव्यवस्था में एक टर्म आती है GDP, उसके बाद एक टर्म आती है जीएनपी, उसके बाद एक टर्म आती है एनडीपी और उसके बाद एक टर्म आती है एनएनपी। तो GDP क्या है, जीएनपी क्या है, एनडीपी क्या है और एनएनपी क्या है, इसके बारे में आज का ये वीडियो बन रहा है। तो देखिए GDP क्या होती है, तो GDP का मतलब होता है कि जब भारत अपनी राजनीतिक सीमाओं के भीतर, राजनीतिक सीमा के अंदर कोई भी उत्पाद बना रहा है, ठीक, तो वो हमारी GDP है। अब ये उत्पाद कितने समय में बन रहा है? ये बन रहा है एक वर्ष, ठीक। और उत्पाद कैसा होना चाहिए? अंतिम होना चाहिए। तो उत्पाद कैसा होना चाहिए? अंतिम प्लस कोई सेवा हो गई। तो GDP में क्या आ जाएगा? GDP यानी GDP में किसको शामिल किया जाएगा? भारत में, भारत की राजनीतिक सीमाओं के भीतर एक वर्ष में किया गया वस्तुओं और अंतिम वस्तुओं और सेवाओं का उत्पादन GDP कहलाता है। अब यहां पर अगर हम राजनीतिक सीमा को थोड़ा सा और चर्चा करें इस पर, तो देखिए उत्पाद, अब उत्पाद कौन बना रहा है? राजनीतिक सीमा की बात हो रही है तो राजनीतिक सीमा में एक फैक्ट्री लगी हुई है हमारी टाटा की और एक फैक्ट्री लगी हुई है हमारी किया मोटर्स की, ठीक। तो टाटा जो भी बना रहा है और किया जो भी बना रहा है, या कोई भी विदेशी कंपनी अगर वो भारत में कोई भी चीज का निर्माण कर रही है अंतिम वस्तु के रूप में, तो वो हमारी GDP है, ठीक। अब कोई व्यक्ति अगर विदेश में है, फर्ज कीजिए हमारे यहाँ के लोग दुबई और कनाडा बहुत जाते हैं, तो कोई व्यक्ति दुबई में है या कनाडा में है और यहां पर ये पैसा कमा रहा है, फर्ज कीजिए यहां से ये दस रुपए कमा रहा है, तो ये दुबई में बैठकर कमा रहा है, एक व्यक्ति कनाडा में बैठकर कमा रहा है, तो दुबई और कनाडा में जो लोग बैठकर पैसा कमा रहे हैं उनकी, उनका पैसा हमारी GDP में काउंट नहीं होगा, क्योंकि वो हमारी राजनीतिक सीमा के बाहर की स्थिति हो गई, ठीक। मगर हाँ, अगर इनको वहां पर वीजा अपना बढ़वाना है तो वहां ये जब वीजा का पैसा यानी फीस जमा करेंगे तो वो हमारी GDP में शामिल किया जाएगा, ठीक। अब बात करते हैं हम तो GDP, GDP का मतलब हो गया सकल घरेलू उत्पाद, Gross domestic product, सकल घरेलू उत्पाद, कहां? राजनैतिक सीमाओं के भीतर। कितना? एक वर्ष के अंतर, एक वर्ष में अंतिम वस्तु हो सकती है, सेवा हो सकती है, विदेशों से कमाया गया पैसा इसमें शामिल नहीं किया जाएगा। उत्पादन चाहे भारतीय कंपनी भारत में कर रही है, चाहे विदेशी कंपनी कोई भारत में उत्पाद बना रही है। ठीक, तो देखिए वनडे एग्जाम में क्वेश्चन आ जाता है कि GDP के अंतर्गत किसको शामिल किया गया है, तो अंतिम वस्तु और सेवाओं को शामिल किया गया है, एक वर्ष में जो भी बनाई गई हैं। ठीक, विदेशों से अर्जित धन इसमें शामिल नहीं होता है। ये बात हो गई GDP की, पूरी डिटेल बता रहा हूं आपको। अब हम बात करते हैं भाई जीएनपी की। तो जीएनपी भी यहीं से हम देख लेते हैं। ठीक, तो जीएनपी में क्या हो जाएगा, जीएनपी में सिर्फ फर्क क्या आएगा कि हम जीएनपी में इसको हटा देंगे। तो जब इसको हटा देंगे और हां इसको प्लस कर देंगे, इसको हटा दिया यानी इसके उत्पादन को हटा दिया और यहां से जो पैसा आ रहा है इसको प्लस कर दिया, तो ये क्या हो गई, ये हमारी जीएनपी यानी सकल राष्ट्रीय उत्पाद बन गया। क्या बन गया? सकल राष्ट्रीय उत्पाद बन गया। यानी टाटा को शामिल कर लिया, किया को हटा दिया और विदेशों से जो पैसा लोग भेज रहे हैं वो शामिल कर लिया। ठीक, तो ये क्या हो गया, ये हमारी जीएनपी हो गई। अब भैया एनडीपी क्या है और एनएनपी क्या है? तो एनडीपी में हमें काय को हटा देना है, एनडीपी में हमें वेस्टेज को हटा देना है। ठीक, यानी हमें शुद्ध रूप से देख लेना है कि शुद्धता कितनी है, क्या है, शुद्धता कितनी है। यहां जो लॉसेज हुए हैं उनको हटा दीजिए, यहां जो लॉस हो रहा है उसको हटा दीजिए, यानी मूल्य ह्रास को हमें घटा देना है। तो हमें क्या मिल जाएगा, GDP में से मूल्य ह्रास को घटा देंगे तो एनडीपी मिल जाएगा, और जीएनपी में से मूल्य ह्रास को घटा देंगे तो हमें एनएनपी मिल जाएगा। ठीक, तो सेवाओं के बारे में, हाँ भैया सेवा क्या होती है, तो देखिए सेवा सेक्टर यानी सर्विस सेक्टर किसको कहते हैं, जैसे सर्विस सेक्टर भारत का हो गया रेलवे, रोडवेज, ये सब क्या है, ये हमारे सर्विस सेक्टर हो गए। ठीक, अंतिम वस्तु क्या हो गई, अंतिम वस्तु हमने पकौड़ी बना ली, ये हमारी अंतिम वस्तु हो गई। ठीक, इसके बाद कुछ नहीं बन सकता ना, इसको तो खा ही लेना है। तो राजनैतिक सीमा, उत्पादन एक वर्ष, और अंतिम वस्तु होनी चाहिए, सेवा होनी चाहिए। उत्पादन में चाहे भारत की कंपनी कर रही हो, चाहे कोई विदेशी कंपनी कर रही हो, ठीक? विदेशों से अर्जित धन इसमें शामिल नहीं होगा। जीएनपी में हमें केवल क्या कर देना है, जो विदेशी कंपनियों का उत्पादन है उसको हटा देना है, ठीक? और किसको शामिल कर लेना है, विदेशी धन को शामिल कर लेना है। एनडीपी में हमें क्या कर देना है, हमें इसमें शुद्ध ले लेना है, यानी कि मूल्य ह्रास को घटा देंगे तो हमें एनडीपी मिल जाएगा और एनएनपी मिल जाएगा, ठीक है। चलिए, हाँ, तो देख लीजिए इसको, समझ लीजिए एक बार, ठीक है। फिर इसको मैं मिटाल देता हूं। अब देखिए, एक प्रोडक्ट टाटा ने बनाया और एक प्रोडक्ट सैमसंग ने बना दिया, ठीक। तो टाटा का जो पैसा है, यानी टाटा की इनकम, टाटा का और सैमसंग, इन दोनों को हम काय में काउंट कर लेंगे, हम GDP में काउंट कर लेंगे। ये हमारी GDP हो गई। टाटा आ गया खाली तो ये हमारी जीएनपी हो गई, ठीक। घाटे को घटा देंगे इसमें से, घाटा यानी मूल्य ह्रास को घटा दिया, मूल्य ह्रास, तो ये क्या हो गया, मूल्य ह्रास को घटाया तो ये हमारी GDP हो, GDP में से मूल्य ह्रास को घटाया, एनडीपी हो गया। और यहां से मूल्य ह्रास को घटा दिया तो ये क्या हो गया, ये हमारी एनएनपी हो गई। क्या हो गई, एनएनपी हो गई, ठीक है। यहां तक कोई दिक्कत? चलिए ठीक है। तो अब हम बात कर लेते हैं कि GDP का मापन कैसे किया जाता है। मगर GDP के मापन से पहले दरअसल में ये GDP की अवधारणा यानी GDP की सोच सबसे पहले किसके दिमाग में आई? तो GDP की जो अवधारणा यानी GDP जो सबसे GDP के बारे में सबसे पहले जिसने सोचा उस व्यक्ति का नाम था विलियम पेट्टी, ठीक। और उसके बाद समय के साथ ये एक आधुनिक अवधारणा जिसने 1934 में जन्म लिया, इस जन्म, इसको जन्म देने का कार्यक्रम या कार्य कुजनेट के द्वारा किया गया था। तो GDP की अवधारणा सबसे पहले पेश करने वाला व्यक्ति विलियम पेट्टी था और आधुनिक अवधारणा जो दी गई वो 1934 में कुजनेट के द्वारा दी गई। ये दोनों क्वेश्चन एग्जाम में पूछे जाते हैं, तो इसको बेसिकली आप अंडरलाइन करके क्वेश्चन नोट करते चलिए, जहां मैं क्वेश्चन का निशान लगा रहा हूं, ठीक। 1934 कुजनेट के द्वारा।
उसके बाद GDP के मापन का कार्य, यानी पूरे विश्व स्तर पर सभी देशों की GDP को मापने का कार्य कौन करता है? तो GDP को जो मापन का कार्य है वो अंतर्राष्ट्रीय मानक कहलाएगा, यानी अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर हमारी GDP. तो ये काम करता है सिस्टम ऑफ नेशनल अकाउंट्स, जिसकी स्थापना 1993 को की गई थी। तो एक क्वेश्चन आपका यहाँ से ये बन जाता है कि अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर GDP को मापने का काम कौन करता है? तो कौन करता है? System of account national account, system of national accounts करता है, जिसको एस एन ए 93 कहा जाता है। ठीक, अब ये जो बनाया गया, यानी ये जो मानक बनाया गया, ये किसके द्वारा? तो इस मानक की जो स्थापना की गई वो अंतर्राष्ट्रीय मुद्रा कोष, यूरोपीय संघ, आर्थिक सहयोग एवं विकास संगठन, अंतर्राष्ट्रीय संघ यूएन और वर्ल्ड बैंक के प्रतिनिधियों के द्वारा इस सिस्टम ऑफ नेशनल अकाउंट्स को बनाया गया था। ठीक, अब यही बात हम भारत की स्थिति में करें कि भारत में GDP की गणना का कार्य कौन करता है। तो देखिए, भारत में GDP की गणना का कार्य सांख्यिकी कार्यक्रम क्रियान्वयन मंत्रालय के द्वारा किया जाता है। मगर ये रिपोर्ट कौन तैयार करता है? तो इस रिपोर्ट को तैयार करने का काम है केंद्रीय सांख्यिकी कार्यालय द्वारा। ठीक, तो कौन तैयार करता है? केंद्रीय सांख्यिकी कार्यालय तैयार करता है और इस रिपोर्ट को पेश करने का काम सांख्यिकी कार्यक्रम क्रियान्वयन मंत्रालय द्वारा। तो रिपोर्ट को प्रस्तुत करने का काम इस मंत्रालय का और रिपोर्ट को तैयार करने का काम केंद्रीय सांख्यिकी कार्यालय के द्वारा किया जाता है। ये केंद्रीय सांख्यिकी कार्यालय जो है ये इसके नियंत्रण में काम करता है, यानी एक इसका डिवीजन है। ठीक, तो ये क्वेश्चन और ये क्वेश्चन ये दोनों ही इंपॉर्टेंट हो जाते हैं कि भारत में GDP की गणना का कार्यक्रम कौन सा मंत्रालय करता है, तो ये मंत्रालय हो गया, और कौन सा विभाग करता है, तो ये आपका विभाग हो गया। ठीक है, उसके बाद भारत में GDP की गणना दरअसल में कितने समय में की जाती है? तो भारत में तीन महीने में GDP की गणना की जाती है। कितने महीने में GDP की गणना हो रही है? प्रत्येक तिमाही में हो रही है। तो भारत में GDP की गणना कितने समय में? तो तीन महीने में होती है। अब पूछ ले कि भारत में GDP के आंकड़े कब प्रस्तुत किए जाते हैं, तो GDP की गणना प्रत्येक तीन महीने में होती है, मगर आंकड़े जो है वो वर्ष में एक बार जारी किए जाते हैं। अब GDP की गणना में किन-किन चीजों को शामिल किया गया है या कौन से इंपॉर्टेंट फैक्टर्स हैं, तो कृषि है, उद्योग है व सेवा को इसमें शामिल किया जाता है। उसके बाद निर्यात में से आयात को घटा दिया जाता है, तो इससे क्या हो जाती है, इससे हमारी GDP आ जाती है। अब GDP को अगर हम निकालें, यानी अगर केंद्रीय सांख्यिकी कार्यालय पूरे देश से आंकड़े इकट्ठे कर रहा है और GDP की गणना कर रहा है तो उसको क्या-क्या चाहिए होगा, कौन-कौन सा डाटा उसको चाहिए होगा। तो यहाँ GDP का सूत्र पूछ लेता है कि GDP निकालने का सही सूत्र क्या है। देखिए ये बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है एग्जाम के लिए। तो GDP की जो रिपोर्ट है, यानी कि GDP की जो गणना का सूत्र है वो क्या है? उपभोग, ठीक, सकल निवेश, सरकारी खर्च, सॉरी सरकारी खर्च में दो बार लिख गया हूं, इसको आप लोग एक बार कर लीजिए, सरकारी खर्च यहां पर दो बार हो गया है, ठीक है। उपभोग, सकल निवेश, सरकारी खर्च और इसमें से निर्यात और आयात को घटा दिया जाता है, ठीक। तो सूत्र क्या बन जाता है? सी फॉर कंजम्पशन, सकल निवेश, इन्वेस्टमेंट, गवर्नमेंट का खर्चा, एक्सपोर्ट माइनस इंपोर्ट, ठीक। ये हो गया हमारा GDP का फार्मूला। तो ये एक फार्मूला हमारा ये बनकर तैयार हो गया है। किसका है ये फार्मूला? GDP. तो GDP में शामिल मदे नंबर एक, जैसे कभी-कभी तीन ऑप्शन दे देता है, तो नंबर एक ए बी सी करके दे देता है ना, ए बी सी, ठीक, और यहां पर हो जाएगा प्लस सरकार निर्यात आयात, तो ये हो गया और ये हो गया डी, तो क्या हो जाएगा आंसर? उपरोक्त सभी हो जाएगा। अब भारत में अगर प्रति व्यक्ति GDP निकालें तो GDP निकालने का सूत्र क्या हो जाएगा कि देश की कुल GDP में से हम देश की जनसंख्या को यदि घटा दें तो हमें प्रति व्यक्ति GDP मिल जाती है। GDP ही अमीरी और गरीबी को निर्धारित करती है। GDP सबसे बेहतर मानक है किसी भी देश की अर्थव्यवस्था को समझने के लिए। जिसको GDP इन्वेस्टमेंट, भारत विदेशी कंपनियां आती है भारत में आकर इन्वेस्टमेंट करेंगी तो किस आधार पर करेंगी? वो यहाँ की GDP का आकलन करेंगी कि एक्चुअल में यहाँ की GDP क्या है, ठीक। तो ये बहुत इंपॉर्टेंट है और GDP के बारे में लगभग सभी कुछ हो गया है यहाँ, ठीक। तो आप लोग इसका एक स्क्रीनशॉट ले लीजिए और प्लीज हमारे चैनल को ज्यादा से ज्यादा सब्सक्राइब करिए। वीडियो पसंद आए तो लाइक का बटन दबा दिया करो भाई, ताकि हमें भी थोड़ा सा मोटिवेशन मिलता रहे। और अगर नहीं पसंद आया करे तो डिसलाइक करने में भी पीछे मत रहिएगा, ठीक है। तो इसका आप लोग एक स्क्रीनशॉट ले लीजिए। नेक्स्ट वीडियो इससे बेहतर बनाने की कोशिश करूंगा। आज की क्लास को यहीं खत्म करता हूं। Thank you very much.